सड़कें अच्छी होने से देश जो है वो ताकतवर बनता है देश विक्षित बनता है जो सरकार है इसने हाईवीश पर भोज्याता ध्यान दिया है भारत ने उस मंत्र को जो अटन जी के समय सुरू हुआ और अब मौदी जी के समय में बहुत आगे बढ़ गया है कि दिली से बंबई का दोसा तक का गते बन गया है उसका प्रधान मंत्री जी कर रहे हैं गती जो है वो मैं कोंगा की बदल गई है भारत की से नेसल हाईवेज एक बहुत तेजी के साथ डिवलप को रहे हैं पहले उनके हमने रैली रखी थी लेकिन उस दिन मौसम के कांड से वो पहुं जो सरकार है जिसने हाईवेज पर बहुत जाता ध्यान दिया है और नेसल हाईवेज एक बहुत तेजी के साथ डिवलप हो रहे हैं और गती जो है वो मैं कहूंगा की बदल गई है भारत की चे ट्रेनों में कहें तो वंदे भारत से चे रोड से कहें तो 152 से जो लोगा बात जान मंत्री जी कर रहे हैं तो निश्चित रूप से मैं कहूंगा कि बड़ा बदलाओ इस यात्रा में आएगा बहुत तेजी के साथ अब यह यात्रा यह संपन हो रही है भारत ने उस मंत्र को जो अटल जी के समय सुरू हुआ था और अब मोदी जी के समय में बहुत आगे बढ़ गया है कि सड़कें अच्छी होने से देश जो है वो ताकतवर बनता है देश विक्षित बनता है इसको जिसतरे से कहा गया था पहले कि जो अच्छी सड़के हैं वो देश को विक्षित करती हैं तो इसको पहले यह कहते थे कि अच्छा देश है इसलिए अच्छी सड करोड रुपे लितिन गड़करी जी के मंतराले को मिले हैं 2,44,000 क्रोड रेल मंतराले को मिले हैं 10,00,000 क्रोड रुपे ढाचागत उस पर खर्च हो रहा है तो मुझे लगता है कि जो अमरत काल का सौपन मोधी जी ने दिखाया था कि कैसे अगले 25 साल में भारत दुनिया में अच्छी होने से देश जो है वो ताकतवर बनता है देश से विक्षित बनता है जो सरकार है जिसने हाइवेज पर भोजाता ध्यान दिया है भारत ने उस मंत्र को जो अटन जी के समय सुरू हूआ और अब मोधी जी के समय में बहुत आगे बढ़ गया है कि दिनली से अच्छी के साथ डिवलप कर रहे हैं